हेलो गाइस, तो कैसे आप सब, आप सबका स्वागत है At Mix में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Dog ko 3 month ke baad kya फीड करना चाहिए और क्या नहीं फीड करना चाहिए। काफ़ी लोग कई सारी गलतियां कर देते हैं और कुछ ऐसा फीड कर देते हैं जिसके कारण डॉग को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, इवन कई बार उनकी डेथ भी हो जाती है। तो इस मामले में आपको ज़रा भी रिस्क नहीं लेना चाहिए और प्रॉपरली फॉलो करना चाहिए कि किस तरह से देना चाहिए और क्या देना चाहिए। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट थिंग्स मैं बताने वाला हूँ इसमें। सब कुछ अगर आप फॉलो करो तो आपके डॉग के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा और आपके लिए भी। इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर दीजिए और चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट थिंग, आपको ये तो पता ही होगा कि 3 month तक हम क्या फीड कर सकते हैं, तो भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ जिससे आपको पता चले प्रॉपरली। अगर आपके पास 3 month से कम का Puppy हो तो उसे भी आप कैसे फीड करें। तो सबसे पहले चीज़ याद रख लेनी, अगर आपने एडॉप्ट नहीं किया अभी तक तो ये चीज़ याद रखिए कि 2 महीने या 1.5 महीने के बाद अगर आप एडॉप्ट करते हो Puppy को तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि उसको उसकी मदर का मिल्क मिलेगा, जिसके चलते उसको आगे चल के कोई डिजीज़ नहीं होगी या फिर प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करने को नहीं मिलेगी। साथ साथ अगर आप 40 से 45 दिन तक आप उसे सेरेलैक दे सकते हो, जो सेरेलैक स्टार्टर आता है Puppy के लिए वो दे सकते हो। उसके बाद आप धीरे धीरे स्टार्टर फूड पे स्विच कर सकते हो अपने Puppy को। और इस स्टेज में एक गलती कर देते लोग कि अभी से चालू कर देते कि अभी Puppy अभी लाया ही है और उसको एग देना स्टार्ट करने देते हैं, चिकन स्टार्ट कर देते हैं, और इसी के चलते डॉग की डेथ भी हो सकती है। इसलिए इसको अभी इस स्टेज में कुछ देना नहीं है आपको। डॉग के अलग अलग Diet plans आते हैं, मेरे चैनल पे भी आपको कई सारे Diet plan देखने को मिलेंगे। मैं I card और डिस्क्रिप्शन में ज़रूर से लिंक दूंगा, आप ज़रूर से चेकआउट कर सकते हो वो भी। तो अब हम बात करते हैं 3 month ke baad kya देना है। तो 3 month ke baad आपको जो Puppy स्टार्टर फूड आता है वो देना स्टार्ट कर सकते हो आप अपने Puppy को। जो भी स्टार्टर फूड आप जिस भी कंपनी का देना चाहते हो, कई सारे ब्रांड्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे पेडिग्री हुआ, रॉयल कैनिन हुआ, कई सारे ऐसे ब्रांड्स मिलेंगे जो आपके डॉग के लिए सूटेबल हो और जिससे ज़्यादा बेनिफिशियल हो वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो 3 मंथ्स के बाद और आपको क्या स्टार्ट कर लेना है, तो 3 मंथ्स के पहले कुछ भी एक्स्ट्रा आपको देने की ज़रूरत नहीं है, जो बताया वो कर सकते हैं, या फिर कोई भी प्रॉपर डॉक्टर्स होता है उससे गाइडलाइंस ले सकते हो, वो भी आपको काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। फिर जो 3 मंथ्स के बाद है आप जो स्टार्टर फूड तो दे रहे हो उसके साथ साथ आप तो उसके बाद वो 4 या 4.5 मंथ का हो जाए उसके बाद आप उसे एग देना स्टार्ट कर सकते हो। और एग आपको डायरेक्टली देना स्टार्ट नहीं करना है कि 2 दे दिए 3 दे दिए, हाफ हाफ आप दे सकते हो, हाफ अपने डॉग ब्रीड को या फिर Puppy को फीड कर सकते हो। और उसके बाद थोड़े थोड़े टाइम के बाद आप बढ़ा सकते हो, यानी फुल 1 एग आप उसे दे सकते हो। एक चीज़ हमेशा याद रखें, एग कच्चा नहीं देना है आपको, बॉइल्ड करके देना है, क्योंकि रॉ एग के कारण डॉग में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है, इसलिए बॉइल्ड करके आप अपने डॉग ब्रीड को एग दीजिए। अब ये दो कंटिन्यू रखा, उसके बाद आपको क्या देना है, तो 6 month का जब आपका Puppy हो जाए उसके बाद आप उसे चिकन देना भी स्टार्ट कर सकते हो। उससे पहले ना दीजिए, क्योंकि चिकन के कारण भी अगर अर्लियर स्टेज में देते हो तो काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। तो जैसे सिक्स मंथ का हो जाए आपका Puppy, उसके बाद आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में देना स्टार्ट कर सकते हैं। इसे भी अचानक स्टार्ट मत कीजिए, क्योंकि अगर अचानक से उसकी डाइट बदल जाएगी तो उसमें भी लूज़ मोशन देखने को मिल सकता है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो आप सोचोगे कि अचानक क्यों ऐसा हो रहा है डॉग को, कि बीमार पड़ रहा है, खा नहीं रहा है, तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आप देना स्टार्ट कीजिएगा। एग में भी याद रखिए कि बॉयल देना है, साथ साथ जो मैंने अभी चिकन का बताया उसको भी याद रख लीजिए कि आपको बॉइल्ड करके ही देना है। अगर रॉ मीट देते हो डॉग को तो उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है डॉग में। साथ साथ 3 month ke baad आप दही भी देना स्टार्ट कर सकते हो अपने Puppy को, वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। एक बार अपने डॉक्टर से, यानी जो डॉग के वेट है उससे सजेशन ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि उनको डॉग की हिस्ट्री पता होती है, इसलिए वो बता सकते हैं कि प्रॉपरली उसको क्या देना है, यानी मिल्क रिप्लेसर दे सकते हैं या नहीं। तो एक बार कंफर्म ज़रूर कर लीजिएगा कि मैं ये दूँ या नहीं दूँ। साथ साथ अपने डॉग को आप राइस देना भी स्टार्ट कर सकते हो, जब वो फाइव मंथ का हो जाए या साढ़े पाँच मंथ का हो जाए, उसके बाद आप उसे राइस देना भी स्टार्ट कर सकते हो। कई सारे फ्रूट्स होते हैं जो डॉग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, उनकी कैल्शियम की नीड कंप्लीट करते हैं, विटामिन्स मिलते हैं। उनमें से कुछ फ्रूट्स है जैसे पपाया हुआ, पंपकिन हुआ, वाटरमेलन हुआ, बनाना हुआ, ये सब थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आप देना स्टार्ट कर सकते हो। एप्पल दीजिए, एप्पल में हमेशा याद रखिए कि आप अगर एप्पल देना चाहते हो अपने dog breed को तो उसकी सीड्स ज़रूर से निकाल लीजिएगा, क्योंकि उसमें काफ़ी टॉक्सिक्स होते हैं, उसके कारण डॉग को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, इसलिए उसकी सीड्स ज़रूर निकाल लीजिएगा। और सब थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में देना आपको स्टार्ट करना अगर आप देना चाहते हो तो। कई सारे वेजिटेबल्स भी है जो अपने dog breed को दे सकते हो आप, जैसे पी हुआ, कैरेट भी आप दे सकते हो, कई सारे बेनिफिट उसमें देखने को मिलते हैं। साथ साथ याद रखें कि अपने डॉग की वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग ज़रूर से टाइम टू टाइम कराते रहिए। वैक्सीनेशन जो डॉक्टर बताते हैं कि वन मंथ के बाद लगती है या फिर 3 month ke baad जो भी लगती है, उनको कंप्लीट ज़रूर से कराइएगा। अपने वेट से कंफर्म कर लीजिए, वो आपको डेट बताएंगे, उस डेट को आपको आना है, वैक्सीनेशन ज़रूर से कराइए, क्योंकि इससे 90% ऑफ डॉग की लाइफ सेव हो जाती है। पहले मंथ्स में लगेंगी, फिर जैसे वन ईयर का हो जाता है उसके बाद उसके ईयरली वैक्सीनेशन लगेगी। तो वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग ज़रूर से टाइम टू टाइम कंप्लीट कराते रहिए, इससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम जो आने वाली होगी वो टल जाएगी आपके dog breed पे। जब साढ़े चार, चार मंथ का हो जाए उसके बाद आप रोटी भी दे सकते हैं। अगर आपको घर की थोड़ी थोड़ी रोटी देना आप स्टार्ट कर सकते हैं इस एज में, अगर आप homemade food देना चाहते हो तो। जो छाछ या दही हुआ उनमें Mix करके आप थोड़ी सी रोटी साथ साथ जो स्टार्टर फूड या फिर जो Puppy food आप यूज़ कर रहे हो वो डाल के डॉग को दे सकते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज जो ग्रोथ होगी डॉग की अच्छे से होगी, काफ़ी अच्छा वेट उसका मेंटेन रहेगा। तो ये कुछ चीज़ें जो आप याद रख सकते हो और 3 month ke baad अपने dog breed को फीड कर सकते हो, जिसके चलते आपके dog breed में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। साथ साथ अगर आपको पर्टिकुलर ब्रीड के ऊपर Diet plan चाहिए तो हमारे चैनल पर कई सारे Diet plan आपको देखने को मिलेंगे। अगर नहीं हो, अगर आप चाहते हो कि हम बनाएं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम जल्द से जल्द आने की कोशिश करेंगे। डिस्क्रिप्शन में मैंने कई सारे Diet plan की लिंक दी है, साथ साथ I card में आपको देखने को मिलेगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.